आज की वीडियो में कंपर करने वाले हम बोट की दो ऐसी स्मार्ट वोचे के बीच एक है बोट वेव आर्मर और दूसी है बोट वेव फोर्स तो इस वीडियो को बनाने की आवर सकता ऐसे पड़ गई कि हम अंतर तो देखने पड़ेंगे ना कि इन दोनों में क्या है क्योंकि देखने से पता था चल नहीं रहा तो डूट डूट के निकालने पड़ेंगे क्योंकि बोट ने ये दोनों स्मार्ट वोचे सेम फीचर और सेम प्राइस पॉइंट पर अलग अलग नाम के साथ अलग लग प्लेटफॉर्म पे लांच कर दी है अभी तक तो ऐसा ही लगता है बात वाकि यह दी कोई डिफरेंस होगा इस वीडियो के लास्तेक पता चल जाएगा तो इस वीडियो में लास्तेक बने रहे हो लाइस केट स्टाड़े सबसे पहले मैं इन दोनों के बिल्टन देखने को भी मिल जाएंगे और दोनों ही स्मार्ट वोचे में आपको डूल ट डिजाइन डिक्टों से हम है अब अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं तो दोनों ही स्मार्ट वोचे में आपको 1.83 इंजिस की एजडी डिस्प्ले मिल जाएगी जो की 214 x 284 पिक्सलेशन के साथ आजाती है और हाँ आपको 550 निट की बैटने स्मार्ट में मिलने वाली है और और स्मार्ट में 2लजी की साथ आते हैं और इननए आपको सरी ऑसारे हैल्धर सेंसर मिलने वाले हैं और साथ निया आपको रावाला इस्पॉर्ट में करें तो दोनों ही smart watches में आपको साथ दिन का बड़े आराम से ही निकाल देगा तो वाई ये तो हो गए इन दोनों smart watches के feature जो की अपेसी बात है same to same ही होने वाले थे है वो एक watch मतलब अलग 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 नाम से निकाली अलग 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 प्लेट फॉर्म पर ये बोट की पुरानी strategy है जो की वो अधिकतर यूज करता है दोनों ही smart watches दो इनी सो रुपए की प्राइस को बड़ा देता है तो आप आपको पता ही है कि जो भी आपको जो इसे प्लेट फॉर्म पर सस्ती मिले पोस्त को करीड लीजिएगा और वही इन्दों की लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी आप चाके कोई भी खरी सकते हो तो वही यही ता इस वीडियो में आई हो कि वीडियो आपको अच्छी लग